अस्सलाम अलेकुम, Spicy Bites में आप सबका एक बर फिर स्वागत है, तो आज हम बनाने वाले हैं चिकन कस्षा, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें अस्सलाम अलेकुम, तो चिकन कस्षा बनाने के लिए, मैंने यहां अपनी इंडिडेंट्स को रेडी कर लिया है, यहां मैंने चिकन को भी रख लिया है, यहां आज मैं देशी चिकन का यूज़ करूँगी, आप चाहे तो बोईलर में भी बना सकते हैं, तो यहां हमने अपने यह हमारा तेल बिल्कुल करम हो गया है, अब हमें इसके अंदर यह रख लेल, चौट के हुआ प्याज आइट करना है, अगर आपके पास छोटे प्याज है, तो आप तीन ले ले ले, और अगर बड़े साइट के प्याज है, तो तीन ले ले, अब हमें इन सब को अच्छी तरह से फ्राई करना है देखिए हमें प्यास को इस तरह से अच्छे से गोल्डेन ब्राउन होते तक का फ्राई करना है देखिए हमारा प्यास अच्छी तरह से फ्राई हो गया है अब हमें इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट यानि कि अद्रक लसुन का पेस्ट डालना है इस प्याज के पेस्ट पेस्टोरा गतशी है यह बड़ Champions प्याज को result रहा है फसी divisive करना है analyst हमें इसे अपने बिड़ा whipने छिनको यह यह जड़ा अपने नफीन दो बड़े चमच दनिया फाउडर दो बड़े चम्मच जीरा पाउडर, ये दो छोटे चम्मच हरी फे रेट चिली पाउडर, ये एक छोटा चम्मच ब्लाइक पेपर यानि की गोल की पाउडर, इसमें एक चम्मच की करीब हल्दी एड़ करना है, इसमें अपने चिकन को भी मसाले में एड़ करता है, इसमें अपने चिकन को भी मसाले में एड़ करता है, ये देखिए, अब इस स्टेज पर हमें अपने चिकन में धकन लगा देना है, और मीडियम फ्लेम पे इसे करीब 20 से 25 मिनट के लिए पकने देना है, क्योंकि मैंने देशी चिकन यूज किया है, तो इसे पकने में थोड़ा वक्त लगता है, अब इस स्टेज पर करीब 5 मिनट पकने के बाद हमें इसके अंदर दही आड़ करना है, ये हमने दो छोटे चमच दही ले लिए हैं, इसे आड़ कर दे, और यहां 8 से 10 काजु को थोड़े से पानी के साथ ऐसे प्यूरी बना दिया है, उसे भी आड़ कर ले, इससे भी बहुत अच्छा प्रिवर आएगा, अब हमें इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, अब इसे फिर से ढखकन लगाकर अच्छी तरह से और 15-20 मिनट के अच्छी तरह से भून लेना है, हमने अपनी मसाले को सुरू में नहीं भूना था, इसलिए अपने चिकन को अच्छी तरह से मसालों के साथ पकने दिया, अब हमें इसे लास्ट में अच्छी से भूनना है दीमे आच में, यह देखिए हमारा चिकन बनकर बिलकुल तयार हो अब इस टेज पर हमें अपने गयास को आफ कर लेना है, अब थोड़ा सा कोरियांडर लीप सेनी के धन्यापता डालकर गार्निश कर देंगे, अब हमें इसे वाउल में निकाल लेना है, यह देखिए हमारा चिकन कस्छा बनकर बिलकुल तयार हो गया है, वीडियो पूरा द जरूर करें, अल्ला हाफिज